गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा सब्जेक्ट English है और डेट है ट्वेंटी एट डे मंडे तो आज हम रिवीजन करेंगे थोड़ा सा जो हमने पढ़ लिया, उसी को रिवाइज करेंगे। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन है write the name of person place animal और थिंग तो यहाँ आपको आपको मैंने आपको ही पढ़ाया है पर्सनस में किस किस के नेम आएँगे, जैसे इंजीनियर लिख सकते हैं, किसी का नाम लिख सकते हैं डॉक्टर लिख सकते हैं, इस तरीके से आप पर्सनस में लिखेंगे। प्लेसेस में आप किसी प्लेस के नेम लिख सकते हैं एनिमल्स में एनिमल नेम लिखेंगे। थिंग्स में क्या क्या थिंग्स होती हैं वस्तुएँ, जैसे चेयर पेंसिल इरेजर शार्पनर ये हम थिंग्स में लिख सकते हैं। अब है एड एस और E S make the following noun plurals हमको इनमें एस और ई एस का यूज़ करके उनको सिंगुलर से प्लूरल बनाना है। ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ तो आपको अपने आप बिना देखे करना है, ठीक है? चीटिंग नहीं करना है। तो अच्छे से आप एस और ई एस का यूज़ कब और कैसे करते हैं मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ तो आपको उसका यूज़ करके और प्लूरल नाउन बनाना है ओके नेक्स्ट है tick the correct option who teaches in a school हमें टीच कौन पढ़ाता है स्कूल में? डॉक्टर टीचर या पियोन तो आपको तीनों में से जो आंसर सही है उस पर राइट टिक करना है। Who looks after the plants in a garden garden की देख रेख कौन करता है? कॉबलर कुक या gardener the this animal is this animal is called the ship of desert जो रेगिस्तान का जहाज़ होता है वो कौन सा एनिमल होता है? कैमल हॉर्स या goat who make our furniture हमारा फर्नीचर कौन बनाता है? टेलर कारपेंटर या farmer what come after July जुलाई के बाद में क्या आता है? सितंबर आता है, जून आता है या अगस्त आता है? तो आपको इनमें से राइट टिक करना है सही आंसर पर। अब यहाँ write weekdays name and months name तो आपको यहाँ वीकडेज नेम लिखने हैं। वीकडेज नेम आपको पता है संडे मंडे ट्यूसडे जो चैप्टर में मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। और मंथ्स नेम आपको यहाँ पर पूरे ट्वेल्व मंथ्स नेम लिखने हैं। ओके थैंक you.